चाहे वो कोई आक्टर हो या आक्टरस हो, आजकल ट्रॉल होना आम बात हो गया है जी हाँ, चाहे वो किसी कपड़ों को लेकर हो, या किसी ड्रेस को लेकर, या कोई बया या कुछ बोल दिया हो तो उसको लेकर कोई ना कोई ट्रॉल होता ही रहता है हेलो दोस्तों मैं हूँ आपकी दोस फारा खान और आपका स्वागत है नेक्स नाइन नियोज में आज मैं आपको इस आक्ट्रस के बारे में बताऊंगी जो ट्रॉल हो गई है जी हां लेकिन किसी द्रेस को लेकर ने आपको क्या लगता है मैं ड्रेस ट्रॉलिंग के बारे में बताऊंगी नहीं यह मामला कुछ और ही है जिसको लेकर वो ट्रॉल हुई है और उन्होंने साफ कहा है कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया थोड़ा सा आपको हिंट दे देती हूं 15 अगस्त को फाति सक्ट है acá liyao बता रहए जब से 370 हर्टी है तब से कोई न49 आपको अपनी बातों को सामने रख रहा है तो कि चलते शनल पांतों की चलते उसको सराया जारह है। लेकिन अच्वार जी हाँ, 420 से अपने करियर की शुरात कने वाली फातिमा और दंगल में अपने किरदार से जाने वाली फातिमा जिनोंने गीता फुगात का किरदार निभाया था और सिव यही फिल्म में नहीं, हिंदुस्तान ठक पाच ठग्जोप अंदस्तान में आने वाली फातिमा जी हाँ इन पर ट्रॉल्स का निशाना साधा जा रहा है आपको बता दू कि ट्रॉलर्स इन पर निशाना चाहते वे इन्हें आंटी नैशनल भी कह रहे हैं और इन पर भूत सारे इर्जाम भी लगा रहे है अब पूरा माजुर क्या है आपको बताती हैं बॉलिवड आक्टर्स फातिमा सना शेक की इंस्ट्रग्राम अकाउंट का प्रोफाइल फोटो 15 अगस के दिन ब्लाक हो गया था सौतंत्रता दिवस के दिन अपनी डीपी पर दा किमेज लगाने को लेकर फातिमा सना शेक सोचल मीडिया यूजर्स के निशाने पर हैं पहले में सारी बात आपको बताओं उससे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि जम्मो कश्मीर से मोधी सरकार द्वारा आर्टिकर 370 को हटाई जाने के बाद से पाकिस्तान की प्रुधान मंत्री इमरान खान इसका विरोध कर रहे हैं और सोचल मीडिया पर अपनी ब्लाक प फातिमा पर आरोप लगाया है कि तौनक पाकिस्तान का सपोर्ट करते हूँ ऐसा किया हाला कि दंगल पने फ्रिव किर गया है फातिमा ने अपनी नई इंस्टा पोस्ट पर सबसे पहले सौतन तृता दिवस की भगाई दिया और उसके बाद लोगों के बीच अपनी समस्या रखी कुछ रिपोर्ट के मुताबए कि समस्या के दुरान जितनी भी इंस्टाग्राम अकाउंट पर डीपी नहीं थी उन सबी के प्रफाइल पिच्चर डांग हो गए थे फातिमा भी इसका शिकार हो गई फातिमा ने अपने पोस्ट में बताया तो किसी ने ट्विटर पा मेरे बारे में एक फर्जी पोस्ट की है जो कहती है कि मैंने आज के दिन अपनी डीपी को ब्लाग कर ले आए मुझे नहीं पता किस वज़े से इसी वज़े से मुझे सुबा से धेरो नफरत भरे मेसेज़े आ चुके हैं प्लीज फर्जी पोस्ट को शेयर मत करिये और ना उन्हें आप पर हावी होने दीजे आपको बता दूं कि फातिमा ने जाहिर कर दिया है कि वो ऐसा कुछ नहीं क कर रहे हैं और यह सब जो उनके साथ हुआ है वो बहुत टेक्निकल गल्पी है यहां फराकान नेक्स नाइन लिए तो देखा आपने इस रिपोर्ट में पूरा मसला यह है कि जो जो इस फैसले के खिलाफ है उसने ब्लैक डीपी लगाई थी यानि कुछ ब्लाक पोस्ट किया या किसी की साजिश है उन्होंने साफ इसको कह दिया कि उनकी तरफ से ऐसा कुछ नहीं और इसके बाद उन्होंने अपनी गल्ती को बिल्कुल ठीक भी किया उन्होंने सब को सौतंत्र दिवस की हार्दिक शुपकामनाई भी दी जिसके बाद से वो और ट्रॉल होने लगी अ आज के लिए इस प्रोग्राम में इतना ही मैं आपसे फिर मिलगी मुझे इजाज़ दीजो बने रहें नेक्स नाइट न्यूस के साथ